फ्रेंड, ऐसा कोई भी लड़का लड़की नहीं है 35-40 साल के बाद उसकी खूबसूरती में, उसकी फिटनेस में बदलाव ना हो, क्योंकि 35-40 साल के बाद थोड़ी सी उसकी खूबसूरती फीकी पड़ने लगती है और वह जितना पहले फिट रहता था थोड़ा सा मेंटेनेंस बिगड़ जाता है। लेकिन फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे टिप्स हैं, ऐसे उपाय बताने वाला हूं। यदि आप इन दो कामों को करते रहे तो आपकी फिटनेस और आपकी खूबसूरती में बिल्कुल गिरावट नहीं आएगी। तो फ्रेंड, पूरा वीडियो ध्यान से देखते रहना। देखिए फ्रेंड, आपको सबसे पहले क्या काम करना चाहिए। फ्रेंड, जो मैं आज आपको टिप्स देने वाला हूं, उस टिप्स को यदि लगातार तीन महीने कर लिया तो कुछ लोग बोलते हैं ना कि मेरी उम्र तीस की हो चुकी है, पच्चीस की हो चुकी है, वैसे तो मैं दिखने में बहुत खूबसूरत हूँ, साफ कलर भी है और अच्छी खासी मेरी ब्यूटी भी है, लेकिन मेरी हाइट नहीं बढ़ रही। फ्रेंड, तीन महीने इसको कर लो आप, तीन महीने के अंदर अंदर आपकी हाइट बढ़ेगी और खूबसूरती का तो कहना ही क्या है, दिनों दिन आपके चेहरे पर खूबसूरती छलकेगी। तो वो क्या चीज़ है सुन लेना। आप किसी भी उम्र में हैं, लेकिन अगर आप अपनी लंबाई बढ़ाना चाहते हैं तो तीन महीने के लिए नियमित रूप से पश्चिमोत्तानासन आजमाएं और आप तीन महीने के अंत तक परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। यह आसन कैसे की जाती है मैं आपको स्क्रीन पर दिखाई देता हूं। फ्रेंड, यदि आप इस आसन को नियमित करेंगे आपकी उम्र सत्तर साल भी हो जाएगी, लेकिन आपके चेहरे पर बच्चों जैसी चमक रहेगी। इस आसन को छोटा मोटा बिल्कुल मत समझना। फ्रेंड, अब मैं आपको बताता हूं दूसरा काम आपको क्या करना है। हमारे फेस की ब्यूटी में जितनी भी प्रॉब्लम आती है खून की कमी से आती है और खून के कुछ गण गंदे हो जाते हैं, इस कारण से हमारी ब्यूटी फीकी पड़ने लगती है, हमारी खूबसूरती खत्म होने लगती है। तो आपको क्या करना चाहिए फ्रेंड, आपको हर दिन नहीं तो कम से कम दो तीन दिन छोड़ के आपको दूध में दो तीन खजूर मिलाकर खाने चाहिए। ऐसा करने से आपका खून साफ होगा। खजूर के सेवन से आपके शरीर में खून की कमी कभी नहीं रहेगी, आपके चेहरे पर खूबसूरती छलकेगी, क्योंकि खून आपका साफ रहेगा तो ज़्यादा महंगी क्रीमें लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका फेस वैसे भी ब्यूटीफुल दिखाई दे। और फ्रेंड, लास्ट में बहुत ही ज़रूरी टिप्स है, उसको भी जान लो। फ्रेंड, मैं इस तरह के वीडियो और भी अपलोड करता हूं मेरे अपने दूसरे चैनल पर, जिसकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल के रखी है, जाकर उसको भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फ्रेंड, दूसरी चीज़ है केला। केला आप नियमित नहीं खा सकते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कम से कम हफ्ते में दो तीन बार जरूर खाना चाहिए। केला में आसानी से खून में मिलने वाला आयरन तत्व होता है। खून की कमी के रोगियों को केला ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि केला खाने से खून में हीमोग्लोबिन बढ़ता है। केला खाने से एनीमिया के लक्षण जैसे कमज़ोरी, थकान, पीलापन, सांस लेने में दिक्कत दूर होती है। इसलिए प्रतिदिन नहीं तो कम से कम हफ्ते में दो तीन बार केला का सेवन ज़रूर करना चाहिए और केला के छिलके आपको अपने फेस पर रगड़ना चाहिए, इससे आपके चेहरे पर ग्लो आएगी। तो फ्रेंड, इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ऑल पर सेलेक्ट ज़रूर कर लेना।